जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z LEARNING GURU JI platform पर। तो मैं आपके लिए आज नए टॉपिक लेकर हाजिर हुए हैं। आप देख सकते हैं बिहार बोर्ड का जो Class 6 का बुक है SCIENCE का, उसी से रिलेटेड आज मैं आप लोग को चैप्टर 1 आप लोग को पढ़ाऊंगा। सबसे अच्छे तरीका से पढ़ाऊंगा, विस्तार पूर्वक और बारीकी से आप लोग को समझाऊंगा और एक एक चीज आपको समझ में आ जाएगा। और उसके बाद हम लोग जो चैप्टर आपको पढ़ाएंगे उस चैप्टर का हम लोग एमसीक्यू जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तरी होता है उसको भी आज की क्लास में करेंगे। तो ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी साथियों के लिए। और अगर आपको ये पीडीएफ डाउनलोड करना होगा तो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहां पे जाइए और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। और देखिए साथियों, आज जो हम लोग बात करेंगे ये जितने सारे जो चैप्टर लिए हैं ये एनसीईआरटी लेवल के, एनसीईआरटी प्लस में एससीईआरटी ये दोनों के मिक्स हैं और इसी के अंतर्गत हम लोग आज की क्लास में एमसीक्यू को भी करेंगे और चैप्टर देखेंगे कि इस जो Class 6 है इसमें कितने चैप्टर हैं, उसी के अकॉर्डिंग एक एक चैप्टर को हम लोग बारीकी से समझेंगे और उसके, उसके बाद हम लोग उसका एमसीक्यू जो वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तरी होता है उसको भी साथ ही में कर लेंगे। तो इससे जो है आपकी तैयारी बहुत अच्छे तरीका से हो जाएगी। ओके, तो देख लेते हैं पहले हम लोग चैप्टर इसमें कौन कौन से हैं। तो देखिए यहाँ पे जो चैप्टर 1 का जो नाम है, यह पहला जो चैप्टर है भोजन कहाँ से आता है। Class 6 का जो पहला चैप्टर का नाम है भोजन कहाँ से आता है। इसके बाद जो चैप्टर 2 है यह भोजन में क्या-क्या होता है, भोजन में क्या-क्या बनता है, क्या-क्या होता है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और चैप्टर जो 3 है इसमें तंतु से वस्त्र तक, मतलब इसका हुआ कि तंतु से वस्त्र जो है कैसे बनाए जाते हैं, इस चैप्टर में इसके बारे में पढ़ेंगे। और जो चैप्टर 4 है इसमें विभिन्न प्रकार के पदार्थ, जो बहुत प्रकार के पदार्थ कौन-कौन से हैं, जैसे पदार्थ जो होते हैं को-, मतलब कितने प्रकार के होते हैं, इसके अकॉर्डिंग इसमें क्या-क्या चीज मिलता है पदार्थ में, तो क्लास, चैप्टर 4 में इसको पढ़ेंगे। अब चैप्टर 5 की बात करें तो इसमें होता है पृथक्करण, इसके बारे में पढ़ेंगे। चैप्टर जो 6 है इसमें पदार्थों में परिवर्तन, कौन-कौन से पदार्थ में परिवर्तन होते हैं, जैसे भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन और बहुत सारे परिवर्तन होते हैं, तो इस चैप्टर में हम लोग 6 में पढ़ेंगे। इसके बाद जो चैप्टर 7 है इसमें पेड़ पौधे की दुनिया, पेड़ पौधे की दुनिया का मतलब कि पेड़ पौधे की उत्पत्ति कैसे हुई, पेड़ पौधे को हम कैसे, अ, पहचान सकते हैं, कौन सा पेड़ कैसा है, मतलब पेड़ पौधे के प्रारूप कैसे हैं, इसके रंग रूप कैसे हो सकते हैं, इसको मतलब <clears throat> अ, बड़े करने में इसकी वृद्धि कैसे होती है, सब ये सब हम लोग चैप्टर 7 में देखेंगे। और चैप्टर जो 8 है इसमें फूलों से जान पहचान, अब इसके बाद चैप्टर 8 में कि फूलों से जान पहचान कैसे करते हैं, ये चैप्टर 8 में पढ़ेंगे। और जो चैप्टर 9 है इसमें है जंतुओं में गति, जो, जो भी जंतु हैं उनमें कैसे वृद्धि होती है, किस प्रकार वह वृद्धि करते हैं, इसके बाद वह अपने परिवार की वृद्धि किस प्रकार करते हैं, तो वह चैप्टर 9 में पढ़ेंगे। और जो चैप्टर 10 है इसमें सजीव और निर्जीव दोनों प्रकार के जो जीव हो जाएंगे इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। सजीव वस्तुएं क्या-क्या होती है और निर्जीव वस्तुएं क्या-क्या होती है, ये सब जो है चैप्टर 10 में पढ़ेंगे। इसके बाद जो चैप्टर 11 देख लीजिए, चैप्टर 11 जो है कि सजीवों में अनुकूलन, सजीवों में जो अनुकूलन होती है उसके बारे में 11 चैप्टर में पढ़ेंगे। चैप्टर जो 12 है इसमें दूरी मापन और गति, दूरी के बारे में पढ़ा जाएगा, माप, मापन के बारे में पढ़ा जाएगा और गति के बारे में पढ़ा जाएगा। ओके, अब इसके बाद देख लीजिए चैप्टर 13। चैप्टर 13 में जो है प्रकाश, हम लोग प्रकाश के बारे में पढ़ेंगे चैप्टर 13 में। और जो चैप्टर 14 है इसमें बल्ब जलाओ जगमग जगमग, इस चैप्टर के बारे में हम लोग 14 में पढ़ेंगे। बल्ब जलता है जगमग जगमग, तो उसमें क्या-क्या होता है, कैसे जलता है, सब इस सब के बारे में जो है चैप्टर 14 में देखने को मिलेगा। और जो चैप्टर 15 है इसमें हम लोग मैग, मैग्नेट से संबंधित जो है जानकारी हासिल करेंगे। चुंबक जिसको हम बोलते हैं, चुंबक क्या होता है, चुंबक में कितने ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव होता है, कैसे ये जो चुंबक होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, कैसे चुंबक आकर्षित करते हैं, ये चैप्टर 15 में पढ़ेंगे। और जो चैप्टर 16 है इसके बारे में हम लोग वाटर के बारे में पढ़ेंगे। जल, जल क्या है, जल हमारे जीवन में क्यों आवश्यक है, ये हमारे लिए क्यों आवश्यक है, ये जितने सारे पृथ्वी पर जीव जंतु प्राणी सभी रहते हैं उनके लिए जल क्यों आवश्यक है, तो ये चैप्टर 16 में पढ़ने को मिलेगा। और जो चैप्टर 17 है इसमें हवा से रिलेटेड हम लोग पढ़ेंगे। हवा हम लोग के लिए क्यों जरूरी है, हवा क्या है, मिश्रण है कि यौगिक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। हवा में कौन-कौन सी गैसें मिली हुई है, इसके बारे में पढ़ेंगे। और जो चैप्टर 18 है इसमें ठोस कचरा प्रबंधन, जैसे हम लोग के घर में कूड़े कचरे हो जाते हैं तो उसका जो कचरा होता है हम लोग ले जाकर बाहर कूड़ेदान में डाल देते हैं, तो उस जो जो कचरा होता है उसका प्रबंधन जो है कैसे किया जाता है, सरकार के द्वारा उस जो कचरे बहुत सारे होते हैं उसका प्रबंध जो है कैसे किया गया है, तो चैप्टर 18 में हम लोग को पढ़ने को मिलेगा। और जितने सारे चैप्टर का आपको नाम बताए हैं 1 से लेकर 18 तक, इसमें हम लोग चैप्टर 18 तक के इसमें वस्तुनिष्ठ मतलब कह सकते हैं एमसीक्यूएस जो जितने सारे प्रश्न होंगे वो सारे प्रश्नों को हम लोग एक करेंगे। तो ये जितनी सारी क्लासें होगी आपके लिए बहुत अति आवश्यक होगी। हम हमारा जो प्रयास रहेगा कि ये जितनी सारी क्लासें हैं इसको जल्द से जल्द हम ख़त्म करें और सारे एमसीक्यू करा दें कि जिससे आपको SCIENCE में कला, चैप्टर Class 6 से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो पाए। ओके, तो आइए हम लोग अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे हम लोग का जो आज का जो चैप्टर है कि भोजन कहाँ से आता है, भोजन जो है कहाँ से आता है, चैप्टर 1 में आप देख लीजिए भोजन कहाँ से आता है, ये हम लोग का आज का चैप्टर है, मुख्य चैप्टर।
आइए हम लोग इसको ध्यान से पढ़ते हैं अध्ययन सामग्री के रूप में। देखिए यहाँ पे जो पहला जो हम लोग का जो टॉपिक है कि जिस प्रकार वायु एवं जल हमारे जीवन के लिए अति आवश्यक तत्वों में से एक माने जाते हैं, ठीक उसी प्रकार भोजन भी हमारे जीवन के लिए आवश्यक तत्व तत्व जो है होते हैं। तो देखिए इस ये जो चैप्टर वन है इसके जो जो मुख्य पॉइंट है वह मैंने यहाँ पे लेने का प्रयास किया है। ये नहीं है कि मैं पूरा किताब का अध्ययन किया और यहाँ पे पूरा उसको छाप दिया, ये नहीं है। उसमें से जो जो चीज़ इम्पोर्टेंट लगा आपके लिए, जो परीक्षा में बन सकते हैं, उसी को मैं यहाँ पे लेने का प्रयास किया है। और इसी से मैं जितने यहाँ पे आप लोग को आज समझाऊंगा उसी के जो अगर मान लीजिए वीडियो लंबा नहीं होता है तो मैं वहाँ पे एमसीक्यू भी आप लोग को यहाँ पे चैप्टर वन से एक से लेकर पचास गो एमसीक्यू करा सकते हैं। ओके, तो आप लोग चैनल पर बने रहिएगा। तो यहाँ पे इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि वायु, हवा और जल हमारे जीवन के लिए बहुत आवश्यक तत्व माने जाते हैं। अगर हवा न रहे या जल न रहे तो यह पृथ्वी पर कोई भी प्राणी, कोई भी जीव जंतु जो है जीवित नहीं रह सकता है। तो अगर ये जिस प्रकार हवा और जल हमारे जीवन में अति आवश्यक है, उसी प्रकार भोजन का भी हमारे जीवन के लिए बहुत आवश्यक है। अगर भोजन नहीं है तो हमको ऊर्जा नहीं मिल सकती है, हम कहीं चल नहीं सकते हैं, कोई भी काम को नहीं कर सकते हैं। इसीलिए हवा के साथ साथ जल का भी रहना जरूरी है और उसी प्रकार भोजन का भी रहना जरूरी है। इतना क्लियर हो गया। इसके बाद देखिए अगला जो है, भोजन वह भोज्य पदार्थ है। भोज्य का मतलब होता है खाने वाला, जो हमारे शारीरिक एवं मानसिक विकास को ऊर्जा प्रदान करता है। इसका कहने का मतलब हुआ कि अगर हम लोग भोजन करते हैं तो भोजन करने के उपरांत वह हमारे शरीर जो शारीरिक प्रक्रियाएं होती है, जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे बात करें कि एक लेते हैं मोटे आदमी को ले लेते हैं और दूसरा जो लेते हैं पतले व्यक्ति को ले लेते हैं। तो मोटा मोटा जो व्यक्ति होता है उसमें भोजन करने की जो क्षमता होती है वह सबसे ज़्यादा भोजन करता है, और जो पतला व्यक्ति होता है वह सबसे कम भोजन करता है। तो वही है कि अगर हम भोजन करेंगे तो हमारे शरीर का विकास होगा, जो हाथ पैर जो हो गए उस वह वृद्धि करेगा, और हम लोग अपने काम को भी, मेरा हम लोग का जो जो भी कोई काम होगा उसको हम अच्छे तरीका से कर पाएंगे। हम लोग की सोचने की क्षमता ज़्यादा होगा। तो इसी प्रकार कहा गया है कि भोजन हम लोग करते हैं तो उससे बहुत सारे चीज़ फायदे होते हैं, हमारे शरीर का विकास होता है, हमारी जो बुद्धि हो वह आगे बढ़ती है, हमको भोजन करने के उपरांत हमको ऊर्जा मिलता है, जिसकी वजह से हम काम करते हैं, कोई भी काम को कर सकते हैं। भोजन नहीं कर पाएंगे तो आप, आप एक या दो दिन भोजन नहीं कर पाते हैं तो आपको शरीर में कुछ आपको पता चलने लगता है, फीलिंग होने लगता है, महसूस होने लगता है कि आज हम भोजन नहीं कर पाए, हमको ये काम नहीं हो पाएगा। अगर भोजन आप दो दिन न कीजिए और आपको कह दिया जाए कि भैया आप लीजिए पचास के जी और ये जो आटा है पचास के जी आप ले जाकर मिल में दे दीजिए, तो क्या आपसे संभव है? बिल्कुल संभव नहीं है। तो इसलिए हमारे जीवन में जो है भोजन का भी आवश्यक है, जिस प्रकार हवा और जल का आवश्यक है। क्लियर हो गया। इतना ही नहीं, मनुष्य को हर एक काम करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जो हमें भोजन से ही प्राप्त होती है। ओके, क्लियर हो गया। अब यहाँ पे बताया गया है कि भोजन से हमें क्या-क्या जो पोषक तत्व हैं वह क्या-क्या मिलते हैं। तो भोजन से हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, प्रोटीन मिलता है, वसा मिलता है, विटामिन मिलता है और जितने भी खनिज लवण हैं ये हमको भोजन से मिलते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत उपयोगी है, बहुत आवश्यक है। ठीक है, तो इसे जरूर आप लोग ध्यान में रखिएगा कि भोजन से हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है, प्रोटीन होता है, वसा होता है, विटामिन होता है और खनिज लवण होते हैं। इसके बाद अगर बात करें, अगर ये इससे से हमारी जो मांसपेशियां होती है, मांस, हड्डी, दांत, बाल, नाखून आदि का विकास में ये सहायक होती है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, ये सारी चीज़ जो हमारे शरीर के अंदर होने लग, चाहिए जब हम भोजन को करते हैं। इससे हमारी जो हड्डियाँ हुआ, दांत हुआ, बाल हुआ, नाखून हुआ और बहुत प्रकार के जो अंग होते हैं उसका जो है विकास जो है अच्छे तरीका से हो सके। तो ये हो गया भोजन से हमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, ये सारी चीज़ प्राप्त होते हैं। ओके, थोड़ा सा साथियों रुक जाइए। ठीक है, इसके बाद इसके साथ साथ देखिए, इसके साथ साथ सभी शारीरिक क्रियाकलापों के संपादन में सहायक भी होता है। जितने भी अगर भोजन करते हैं तो उसके उपरांत जो है हमारी जितनी भी शारीरिक क्रियाएं होती है, जितने भी क्रियाकलाप जो हम लोग डेली करते हैं वह उसके लिए ये बहुत क्या होती है, सहायक होती है। इतना ठीक क्लियर हो गया। इसके बाद आगे हम लोग देखिए, यहाँ पे बताया गया है कि भोज्य पदार्थ की जो उपलब्धता होती है वह आहार श्रृंखला को बनाए रखने में मदद करती है। अब यहाँ पे आ गई है बात कि आहार श्रृंखला होता क्या है भैया, हमको इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो आइए हम लोग यहाँ पे चित्र के माध्यम से आप लोग को समझाने का प्रयास किए हैं, जिससे आप लोग को अच्छे तरीका से समझ में आ जाए। देखिए यहाँ पे जो आहार श्रृंखला क्या है, तो हम जो दुनिया है, इस पूरा विश्व है, इसमें आहार श्रृंखला का रहना बहुत आवश्यक है। अगर इस आहार श्रृंखला में से कोई भी जीव जंतु न रह पाए तो हमारी पृथ्वी पर कोई भी प्राणी और जीव जंतु नहीं रह पाएगा, उनकी ज़्यादा संख्या में वृद्धि हो सकती है।
तो इस चीज़ को रहना बहुत जरूरी है। देखिए यहाँ पे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं कि पहले नंबर पर जो होंगे हरे पौधे हो जाएंगे, जिसको हम उत्पादक कहते हैं, ये पोषी स्तर के होते हैं, ठीक है, जिसको हम पोषी स्तर कहते हैं। पहले नंबर पर होंगे पोषी स्तर होंगे और उत्पादक हो जाएंगे, उत्पादक में पेड़ पौधे, हरे पेड़ पौधे आएंगे, तो ये पहला हो गया, ओके। इसके बाद आते हैं दूसरे नंबर पर टीडा। अगर हरे पेड़ पौधे हैं तो इसके कौन खा सकते हैं? टीडा खा सकते हैं। टीडा जिस टीडा जो होते हैं शाकाहारी होते हैं। टीडा जो होते हैं साथियों कौन होते हैं? तो टीडा जो होते हैं शाकाहारी होते हैं। ये भी जो हो जाएंगे पोषी स्तर के ही जीव हो जाएंगे। तो हरे पौधे को कौन खाए हैं? तो यहाँ पे टीडा खाया है। अब यहाँ पे आगे आते हैं दूसरे स्टेप में, ये दूसरा स्टेप हुआ। इसके बाद तीसरे स्टेप में आते हैं। तीसरा स्टेप में है मेढक। अब भैया हरा पौधा को तो टीडा खा गया, अब टीडा जो मरेगा इसको कौन खाएगा? तो इसको भैया मेढक खाएगा। कौन खाएगा? तो मेढक खाएगा। तो मेढक कौन सा जीव जंतु में आ जाएगा? तो मेढक मांसाहारी जंतु में आ जाएगा। ये भी जो इसका जो स्तर होगा ये पोषी स्तर का तीसरा जीव हो जाएगा। कौन सा जीव हो जाएगा? तो तीसरा जीव होगा। क्लियर हो गया, इतना समझ में आ रहा है। अब भैया मेढक जो मर जाएगा तो इसको कौन खाएगा? तो इसको सांप खाएगा। ये अरे भैया सांप को तो आप देखबे किए हैं, मेढक को पकड़ के कैसे खाया जाता है, तो ये चौथा नंबर पर आ जाएगा। तो ये उच्चतम श्रेणी के मांसाहारी जंतु हो जाएगा। कौन सा? सांप हो जाएगा। ये चौथे नंबर पर आ जाएगा। और यहाँ पे जो सांप को कौन सा जीव खा सकता है? जैसे सांप को खाने के लिए चील हो सकता है, गरुड़ हो सकता है, बाज हो सकता है, ये सब जो हो जाएंगे ये सांप को खा सकते हैं। तो पांचवें नंबर पर ये जो है जीव जंतु आ जाएंगे, सूक्ष्म जीव जंतु जो छोटे छोटे होते हैं, जिसको हम अपघटक के नाम से जानते हैं। अपघटक कहिए या अपमार्जक कहिए, ये पांचवें नंबर के पोषी स्तर होते हैं। तो ये जो हमारे दुनिया में ये श्रृंखलाएं जो है हमेशा निरंतर चलती आ रही है और हमेशा बनी ही बनी हुई है। अगर मान लीजिए ऐसे ही अगर हरा पौधा को कोई जीव जंतु नहीं खाता, टीडा नहीं खाता, तो क्या यह ऐसा ठीक था? नहीं हो पाता, इसमें बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो जाती। अगर मान लीजिए टीडा की जनसंख्या पृथ्वी पर ज़्यादा हो जाती, मेढक ही ना रहता, सांप ही ना रहता, तो क्या यह संभव होता? कभी भी संभव नहीं होता। तो इसलिए भगवान के द्वारा जो है ये प्राकृतिक देन है और आहार श्रृंखला को बनाया गया। अगर नहीं आया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फूड चेन। देखिए यहाँ पे मैंने फिगर लेने का प्रयास किया है, ग्रेजिंग फूड चेन, जिसको हम फूड आहार श्रृंखला को फूड चेन के भी नाम से जानते हैं। देखिए यहाँ पे जो फ्लावर्स है, यहाँ पे फूल हो गया, इस फूल को यहाँ पे कैटपिलर जो टीडा बोला जाता है इसको खा रहा है, और इसको खाने के उपरांत जो है इसको मेढक खा रहा है। पहला नंबर जो टीडा है ये पेड़ पौधे को खा रहा है, फूल को खा रहा है, और टीडा को कौन खा रहा है? मेढक खा रहा है। और मेढक को कौन खा रहा है? तो मेढक को सांप खा रहा है। और सांप को कौन खाएगा? तो ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो उल्लू, उल्लू जो है सांप को पकड़ के खा जाएगा। तो ये जो है हमको पूरे दुनिया में ये ग्रेजिंग फूड चेन जो है इसका रहना बहुत आवश्यक है। तो इसी को हम आहार श्रृंखला के नाम से जानते हैं, इसी को हम आहार श्रृंखला के नाम से जानते हैं। तो ये आपके लिए बहुत आवश्यक हुआ, क्लियर हो गया, समझ में आ गया। कोई दिक्कत होगा तो आप जरूर कमेंट करके बता दीजिएगा। ओके, अब देखिए इसके बाद जो हम लोग का अगला पॉइंट क्या कर रहा है, इसके बाद जो अगला पॉइंट है कि इसके परिणाम स्वरूप ही पर्यावरण में अब हरे भरे पेड़ पौधे, जीव जंतुओं, पशु पंछियों एवं मानव दिखाई पड़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे आप लोग को तो आहार श्रृंखला के बारे में समझा दिए कि आहार श्रृंखला जो है क्या होता है। अगर आप लोग ये अच्छे तरीका से समझ गए तो ये, ये जो यहाँ पे लाइनें लिखी गई है ये भी आपको अच्छे तरीका से समझ में आ गया होगा कि हमारे वातावरण हो गए, हमारे जो पर्यावरण हो गए, इसमें हरे भरे पेड़ पौधे, जीव जंतुएं, पशु पंछी एवं मानव दिखाई पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि आहार श्रृंखला के वजह से ही। अगर ये नहीं रहता तो यहाँ पे पृथ्वी पर कोई भी जीव जंतु नहीं दिखाई पड़ता, हम लोग भी उसी कैटेगरी में आते हैं। ओके, अब अगला जो हम लोग का पॉइंट है कि भोज्य पदार्थ जिसको हम खाते हैं, इसकी जो इसकी प्राप्ति होती है हमें दो रूप से, दो रूपों में करते हैं। एक होता है पादप उत्पाद के रूप में, एक होता है जंतु उत्पाद के रूप में। पादप में होता है पेड़ पौधे के द्वारा जो है हम लोग को उत्पाद मिलता है, जैसे लकड़ियाँ हो गया, फल फूल हो गया, ये सब जो है पादप से मिलते हैं, साग सब्जी हो गया, ठीक है। अब इसके बाद जो जंतु उत्पाद से क्या क्या मिलता है, जंतु से जैसे गाय से हम लोग को दूध मिलता है, बकरी से भी दूध मिलता है, इनसे गोईठा भी मिलता है जिससे हम लोग खाना बनाते हैं, ठीक है। तो ये सब जो है इनसे हम लोग भोज्य पदार्थ जो है हम लोग अपने जो है अपने लिए आवश्यक जो है जो उत्पाद होते हैं इसे हम लोग उपयोग करते हैं। अब यहाँ पे जो बात आ गया है कि देखिए पॉइंट में कि जहाँ एक और अधिक से अधिक भोज्य पदार्थ की प्राप्ति होती है हमें पेड़ पौधे से होती है। यहाँ पे कहने का मतलब है कि जहाँ एक और एक से अधिक या अधिक जो भोज्य पदार्थ की जो हमें प्राप्ति होती है वह अधिकांशतः पेड़ पौधे से ही होती है। अधिकांशतः हम लोग कहाँ से करते हैं तो पेड़ पौधे से ही करते हैं, ठीक है। जो कुछ यहाँ पे जो पेड़ पौधे की जड़, इसके बाद जो हो गया कुछ पौधे के तना, तो कुछ पेड़ पौधे की पत्ती और कुछ पेड़ पौधे के फल, तो कुछ के फूल को हम अपने भोजन के रूप में लेते हैं। यहाँ पे हो जाएगा हम भोजन के रूप में क्या करते हैं, इसको लेते हैं। तो ये बातें को सही बोला गया है कि जो पेड़ पौधे की जड़ को भी हम लोग खाते हैं, तना को भी, कुछ पत्तियां भी होता है, फल भी होता है, फूल भी होता है, ये सब हम लोग अपने भोजन के रूप में इसको सेवन करते हैं। ओके, जैसे यहाँ पे बताया गया है, जैसे में हम लोग देख लीजिए जैसे क्या होता है। जैसे यहाँ पे देखिए आप लोग को समझाने का प्रयास किए हैं, जैसे मैं यहाँ पे ले लिए हैं यहाँ पे भोज्य पदार्थ और यहाँ पे ले लिए हैं पौधे के भाग। अदरक की बात करें, याद करना होगा आप लोग को, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है। अदरक हुआ, प्याज हो गया, मूली, गाजर और आलू, ये सब जो पौधे के भाग होते हैं ये जड़ वाले होते हैं। प्रश्न पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से जड़ वाले जो पौधे हैं कौन कौन से हैं, तो पूछ देगा अदरक हो जाएगा, पहला ऑप्शन में अदरक हो जाएगा, दूसरा में सोयाबीन हो जाएगा, दूसरा में सोयाबीन हो जाएगा, तीसरा नंबर पर हो जाएगा चना हो जाएगा और चौथा में हो जाएगा नन हो जाएगा। तो साथियों आपको इसके बारे में अगर पता है तभी तो आप इसको सही कर पाइएगा, अगर नहीं पता है तो आप इसे कैसे सही कर पाइएगा। तो इसलिए अदरक हो जाएगा, प्याज, मूली, गाजर और आलू ये जड़ में आएंगे। क्लियर हो गया। अगर उसी प्रकार बात करें कि साग, पत्ता गोभी, सरसों और मूंगफली, माफ कीजिए साथियों, केवल साग और पत्ता गोभी को लीजिए तो ये पत्ती एवं तना के अंतर्गत आएगा। इस ये जो पौधे का भाग हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, तो पत्ती एवं तना हो जाएगा। क्लियर हो रहा है। अगर सरसों की बात करें, सरसों और मूंगफली की, ये बीज हो जाएंगे। हम लोग बीज को बोते हैं तब जाकर सरसों और मूंगफली का जो है इसमें से बीज निकल, बीज से हम लोग बोलते हैं तब इसका फल जो है हमको देखने को मिलता है। उसी प्रकार अगर बात करें यहाँ पे सोयाबीन भी हो जाएगा, ये बीज से होता है। अगर बात करें आगे तो चना हो जाएगा, गेहूं हो जाएगा, आम होगा, टमाटर होगा और केला हो जाएगा। ये सारे चीज़ फल के अंतर्गत आ जाएंगे। ये जो बातें अभी अभी आपको बताएं ये क्लियर हो गया होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला जो हम लोग का पॉइंट है कि दूसरी तरफ हम अंडा, मांस, दूध और शहद आदि पशु पंछियों से प्राप्त करते हैं। पशु पंछियों से भी हम लोग जो है अपने भोज्य पदार्थों को प्राप्त करते हैं, जैसे मुर्गी से अंडा हो गया, मांस हो गया, मुर्गा मुर्गी ये सब जो बहुत लोग खाते हैं, नहीं भी खाते हैं, खैर उसकी बात अलग है। और दूध हो गया जो हम लोग को गाय से प्राप्त होती है, शहद जो हम लोग को मधुमक्खियों से शहद मिलता है। तो ये हम लोग को भी बहुत प्रकार के ऐसे साधन हैं जो भगवान ने ऐसा बना दिया है प्रकृति में, जहाँ से हम लोग मनुष्य को जो है सारी जगह से भोजन को अपना इकट्ठा कर पाता है। अगर पशु पंछी की बात करें तो वह भोजन कहाँ से इकट्ठा कर पाएंगे, जैसे अभी गर्मी का मौसम चल रहा है तो हम अपने लिए अपनी सामग्री को जुटा लेते हैं, गर्मी के बाद बरसात आएगा तो ये हमको पता है, अपने माइंडसेट में हम लोग रख लिए हैं। अगर मान लीजिए उसी प्रकार अभी पशु पंच पंछी की बात करें तो पंछी बेचारी अभी कहाँ से अपने भोजन को जुटा सकती है, क्योंकि पानी की भी बहुत किल्लत है, तो आप लोग दे, देख सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें जो है हम लोग को पढ़ना है। इसी प्रकार जो भोज्य पदार्थ की जो प्राप्ति होती है यह पेड़ पौधे, पेड़ पौधे हो गया, पेड़ पौधे, जीव जंतुओं और पशु पंछियों आदि से ही होती है। यह हमारे लिए या कह सकते हैं जो इन्वायरमेंट है, वातावरण है, इसमें ये सारी चीज़ों को रहना अति आवश्यक है। ओके, आगे देखिए, अगला जो पॉइंट है इसमें बताया गया है कि पर्यावरण में सभी जीव जंतु एक दूसरे पर अपने आहार के लिए आश्रित हैं। बिल्कुल सही बात बोला गया है यहाँ पे कि जितने भी पर्यावरण में जीव जंतु हैं, हम लोग भी वह सारे जो है एक दूसरे से पर आश्रित हैं। आश्रित का मतलब एक निर्भर है, तो हम लोग भी तो एक दूसरे पर भैया निर्भर हैं, क्योंकि हम लोग किस पर निर्भर हैं, तो हम लोग पेड़ पौधे पर भी निर्भर हैं, अभी आप लोगों को बताएं हैं। उसके बाद जो हम लोग जीव जंतुओं पर भी निर्भर निर्भर हैं, हम मतलब हम लोग भी एक दूसरे पर क्या है, निर्भर हैं हम। तो आगे जो बात कहा गया है कि जो खाद्य सामग्री है वे सभी पदार्थ जो पेड़ पौधे या जंतुओं से प्राप्त होते हैं और जिसके खाने से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है उसे खाद्य सामग्री कहते हैं। क्लियर हो गया कि मतलब कह कह रहा है कि जो पेड़ पौधे हैं या जंतु हैं उनसे हमको खाने के लिए जो हम भोजन प्राप्त होता है और भोजन करने के उपरांत जो हमें ऊर्जा मिलती है वही खाद्य सामग्री कहलाती है। क्लियर हो गया। जैसे गेहूं हो गया, चावल हुआ, दाल हुआ, सरसों हुआ, दूध हुआ, अंडा और मांस आदि, ये सारी चीज जो है खाद्य सामग्री है। क्लियर हुआ। इसके बाद देखिए आगे जो है खाद्य सामग्री के जो स्रोत हैं कौन कौन से हो जाएंगे, तो पादप उत्पाद एवं जंतु उत्पाद। पादप का मतलब पेड़ पौधे हो जाएंगे और जंतु उत्पाद जो हो जाएंगे ये खाद्य सामग्री के स्रोत हो जाएंगे। ओके, अगर पादप जो उत्पाद की बात करें तो दाल होगा, चावल, गेहूं, पालक, गोभी, टमाटर, आलू और प्याज हो जाएगा। ओके, अगर यहाँ पे जंतु उत्पाद की बात करते हैं तो इसमें मांस हो जाएगा, अंडा, दूध, घी, मछली और आदि। तो ये जितने सारे आज की लेक्चर आपको लिए हैं, आज की लेक्चर में इतने सारे आपको बताए हैं, क्या आपको समझ में आया होगा सारी चीज़, तो आप लोग जरूर कमेंट कर दीजिएगा। इससे आप लोग हमको पता चल जाएगा कि जो भी आज मैं आप लोग को क्लास में कराए हैं वह बारीकी से आप लोग को समझ में आ गया है। अब आते हैं सजीव जगत की बात करते हैं कि सजीव जगत के जीव जंतुओं जिसको हम मानव सहित को तीन भागों में बांटे हैं। एक होता है शाकाहारी, एक होता है मांसाहारी, एक होता है सर्वाहारी। अब शाकाहारी जंतु क्या होते हैं, मांसाहारी और सर्वाहारी जंतु क्या होते हैं, आइए हम लोग इसको चित्रात्मक तरीका से देखेंगे, बहुत अच्छे तरीका से समझेंगे। जो शाकाहारी जंतु हैं, जैसे कह सकते हैं ये क्या होते हैं, वे सभी जंतु जो केवल पौधों एवं उसके उत्पाद को भोजन के रूप में लेते हैं उसे शाकाहारी जंतु कहते हैं। मतलब कह रहा है इसका मतलब <clears throat> कि वे जंतु जो केवल पौधे एवं उसके उत्पाद, मतलब जो केवल पौधे को खाते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, शाकाहारी जंतु कहते हैं। जैसे गाय हो गया, गाय तो मांसाहारी नहीं है, गाय तो कुछ ही नहीं खाती है, केवल घास भूसा खाती है। उसी प्रकार भैंस, चूहा, हाथी, बकरी और तोता, ये सारे जीव जंतु हैं, ये शाकाहारी जंतु आ जाएंगे। देख सकते हैं आप फिगर में, यहाँ पे मैंने हाथी का चित्र लिया है, यहाँ पे बतख ले लिया है, यहाँ पे गाय हो गया और यहाँ पे घास चरती हुई बकरी हो गई। तो ये सारे जीव जंतु जो हो जाएंगे ये शाकाहारी श्रेणी के हो जाएंगे। सारे जीव जंतु कौन से हो जाएंगे, तो ये शाकाहारी श्रेणी के जीव जंतु हो जाएंगे। ओके, इसके बाद दूसरे नंबर पर देखिए, दूसरे नंबर पर जो है मांसाहारी।
मांसाहारी में आ जाएंगे कि वे सभी जंतु होंगे, यहाँ पे सभी जंतु जो दूसरे जंतुओं को भोजन के रूप में लेते हैं, यहाँ पे लेते हैं, दूसरे जंतुओं को भोजन के रूप में लेते हैं, उन्हें मांसाहारी जंतु कहते हैं। जैसे छिपकली हो जाएगी, शेर और बाघ हो जाएगा। छिपकली आप यहाँ पे देख लीजिएगा, ये छिपकली है, ये दूसरे जंतुओं का शिकार करती है। उसी प्रकार जो यहाँ पे आप देख सकते हैं चित्र में बाघ, <clears throat> बाघ भी क्या होता है, दूसरे जंतुओं का शिकार करता है। तो ये सारे जो जंतु हैं यहाँ मांसाहारी जंतु के श्रेणी में आ जाएंगे। अब रही बात कि सर्वाहारी जंतु क्या होते हैं। तीसरा जो है सर्वाहारी, वे सभी जंतु जो पादप एवं जंतु दोनों उत्पादों को अपने भोजन के रूप में लेते हैं उसे सर्वाहारी कहते हैं। वे सभी जंतु जो पादप और जंतु दोनों उत्पाद को, दोनों चीज को अपने भोजन में के रूप में लेते हैं उसे सर्वाहारी कहते हैं। जैसे हम लोग भी हो गए, हम लोग पेड़ पौधों को भी खाते हैं, मांस मछली को भी खाते हैं। उसी प्रकार कौवा हो जाएगा, तेल चट्टा हो जाएगा, कुत्ता हो जाएगा और बिल्ली हो जाएगा। क्लियर हो गया। आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पे कौवा हुआ, यहाँ पे तिलचट्टा हो गया, यहाँ पे कुत्ता होगा और यहाँ पे बिल्ली हो जाएगा। तो ये सारे जो जंतु हो जाएंगे ये सर्वाहारी जंतु हो जाएंगे, ये दोनों चीज खाते हैं। क्लियर है, इतना समझ गए। अब देखिए साथियों, यहाँ पे हम लोग आते हैं, इसका कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को कर लेते हैं। क्लास तो थोड़ा सा लंबा हो सकता है तो इसमें आप लोग घबराइएगा मत। अब यहाँ पे जो प्रश्न का पहला कर है कि निम्नलिखित, यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा जो खाद्य पदार्थ होता है वह जानवरों से लिया जाता है? दूध, अंडा, मांस और यहाँ पे उपयुक्त सभी। तो डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो रहा है, उपयुक्त जो सभी है यह सही हो रहा है, क्योंकि जानवरों से बोला गया है तो दूध भी मिलता है, अंडा भी मिलता है और मांस भी मिलता है। ओके, इसके बाद दूसरा जो प्रश्न है कि केले का कौन सा भाग जो है खाया जाता है। अभी आप लोग को जस्ट बताएं कि केले का कौन सा भाग जो है खाया जाता है, फूल, फल, तना और जड़। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा, फल को खाया जाता है। कौन से भाग को खाया जाता है? तो फल को खाया जाता है। तीसरा जो यहाँ पे प्रश्न है कि मांसाहारी जंतु किसे कहते हैं। अभी जस्ट बताएं आपको कि जो दूसरे प्राणी जंतुओं को खाते हैं, पौधे खाते हैं, और ए और बी दोनों हो रहा है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, जो दूसरे प्राणी जंतुओं को खाते हैं उनसे मांसाहारी जंतु कहते हैं। चौथा प्रश्न को देखिए, चौथा जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य पदार्थ पौधे से लिया जाता है। कौन सा जो खाद्य पदार्थ है वह पौधों से लिया जाता है? अनाज को भी, फल, सब्जियां और यहाँ पे उपयुक्त सभी। तो डी आंसर जो होगा राइट आंसर होगा, क्योंकि अनाज को भी लिया जाता है पौधे से, फल को भी और सब्जियां को भी। ओके, क्लियर हो रहा है आप लोग को। पांच जो प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है हमारे भोजन का मुख्य स्रोत होता है? पौधों, जानवर, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा ये ये विकल्प सही होगा, ए और बी दोनों, क्योंकि भोजन का मुख्य स्रोत की बात करें, अभी जस्ट आप लोग को बताएं, पौधा भी जो है भोजन का मुख्य स्रोत है हमारे लिए और जानवर भी हमारे लिए जो है भोजन का मुख्य स्रोत माना जाता है। छह ऑप्शन कह रहा है, छह प्रश्न है कि कार्बोहाइड्रेट क्या होता है। तो कार्बोहाइड्रेट एक पदार्थ है, इसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं। ए और बी दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर जो होगा बी बी सही होगा, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट में कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है और ऑक्सीजन होते हैं। तो बी बी आंसर जो है राइट आंसर है। सात जो प्रश्न है कि चावल से हमें क्या मिलता है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन सभी और इनमें से कोई नहीं। तो चावल से हमको, आप लोगों को पता है कि चावल से हमको कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन मिलता है। आठ प्रश्नों को देखिए, आठ जो प्रश्न है यहाँ पे, कद्दू का कौन सा भाग खाया जाता है? कद्दू का कौन सा भाग खाया जाता है? तो फूल वाला जो भाग होता है कद्दू का खाया जाता है, फूल वाला जो भाग होता है कद्दू का खाया जाता है। ओके, प्रश्न जो नौ है कि वे जानवर जो दूसरे जानवर को खाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं भैया? तो उसे मांसाहारी जंतु कहते हैं। वे जानवर जो दूसरे जानवर को खाते हैं उसे मांसाहारी जंतु कहते हैं। यहाँ पे दस प्रश्न है कि शेर क्या है? शेर तो एक मांसाहारी जंतु है। शेर क्या है? शेर एक मांसाहारी जंतु है। अब यहाँ पे बात है कि ग्यारह कुत्ता क्या है भैया? तो कुत्ता सर्वाहारी जंतु है। कुत्ता क्या है? तो कुत्ता ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, सर्वाहारी जंतु है। बारह जो प्रश्न है कि वे जानवर जो पौधे और जानवर दोनों खाते हैं वह क्या कहलाते हैं? पौधा के भी बात आया है और जानवर को भी बात आया है, तो यहाँ पे सी आंसर जो है सही होना चाहिए। सर्वाहारी जंतु कहलाते हैं जो दोनों खाते हैं, पौधा को भी खाते हैं और जानवर को भी खाते हैं। आपको अभी जस्ट पढ़ाए भी हैं। तेरह प्रश्न कर है कि हमें चीनी कहाँ से प्राप्त होता है? तो हमें चीनी गन्ना से प्राप्त होता है। कहाँ से प्राप्त होता है? तो गन्ना से प्राप्त होता है। चौदह प्रश्न कर है कि तोता क्या खाता है भैया? तो तोता क्या खाता है? तो तोता ऑप्शन ए राइट आंसर सही हो रहा है, क्योंकि तोता जो है पौधा खाता है। ओके, इसके बाद जो पंद्रह प्रश्न है कि मधुमक्खियां पौधे के किस भाग से शहद प्राप्त करती है? मधुमक्खियां जो है पौधे के कौन से ऐसा भाग होता है जहां से शहद को प्राप्त करती है? पुष्प, पत्ता, तना और जड़। तो ये ऑप्शन जो है यहाँ पे राइट होगा, पुष्प से प्राप्त करती है। सोलह प्रश्नों को देखिए, सोलह जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी सब्जियां हैं? निम्नलिखित में से कौन सी सब्जियां हैं? तो डी आंसर यहाँ पे बिल्कुल सही होगा, क्योंकि पालक भी सब्जी है, गोभी भी सब्जी है और गाजर भी सब्जी है। ये तीनों चीज की सब्जी बनती है। सत्रह प्रश्न है, दूध कहाँ से मिलता है? दूध कहाँ से मिलता है? जंतुओं से, पौधे से, ए और बी दोनों से कि कोई नहीं? तो राइट आंसर ए होगा, क्योंकि दूध जो है जंतुओं से मिलता है, न कि पौधे से मिलता है। ओके, अगला प्रश्न जो है 18 प्रश्न यहाँ पे देखिए, 18 जो प्रश्न है कि मनुष्य एक क्या है, डैश प्राणी है, मांसाहारी, शाकाहारी, सर्वभक्षी, इनमें से कोई नहीं था। इसी आंसर राइट होगा, सर्वभक्षी है। मनुष्य क्या है, सर्वभक्षी है भैया, ये दोनों जो है दोनों चीज खाता है। 19 जो प्रश्न है कि कौन सा खाद्य पदार्थ नाश्ते में खाया जाता है, कौन सा खाद्य पदार्थ जो है यहाँ पे नाश्ते मतलब नाश्ता जब हम लोग कहते हैं उसको खा सकते हैं। तो यहाँ पे बी आंसर बिल्कुल सही है, दलिया जो होता है हम लोग इसको नाश्ता में खा सकते हैं। 22 प्रश्न है, 20 नंबर प्रश्न है, मांसाहारी जंतु कौन सा है, तो मांसाहारी जंतु यहाँ पे जो ऑप्शन हो जाएगा डी ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे शेर भी हो जाएगा, कुत्ता भी हो जाएगा और चीता भी, तीनों हो जाएंगे। 21 जो प्रश्नों को देखिए, 21 प्रश्न है कि जड़ के रूप में कौन सी सब्जी होती है, जड़ के रूप में कौन सी सब्जी होती है, गाजर, मूली, आलू, यहाँ पे उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर डी होगा, यहाँ पे उपयुक्त सभी हो जाएगा, क्योंकि अभी जस्ट आपको करा है गाजर, मूली और आलू ये जड़ वाले पौधे होते हैं। ओके, यहाँ पे 22 जो प्रश्न देखिए, पादप किसे कहते हैं, पादप किसे कहते हैं, तो यहाँ पे जो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, पेड़ पौधे के लिए। जितने भी पेड़ पौधे होते हैं उनको पादप श्रेणी के पौधे कहा जाते हैं, पादप कहते हैं। जीव जंतु तो किसी भी कीमत पर नहीं हो सकते हैं। 23 प्रश्न कह रहा है कि जड़ के रूप में कौन सी सब्जी होती है, अभी जस्ट आप लोग को भी बताए हैं। जड़ के रूप में यहाँ पे उपयुक्त सभी हो जाएगा, गाजर, मूली और आलू हो जाएगा। ओके, यहाँ पे 24 प्रश्न कर रहा है कि शाकाहारी जंतु कौन से हैं, गाय, बकरी, हाथी और यहाँ पे उपयुक्त सभी। तो डी आंसर जो होगा यहाँ पे राइट आंसर होगा, गाय भी है, बकरी भी है और हाथी भी है, शाकाहारी जंतु हो जाएंगे। और यहाँ पे जो 25 प्रश्न कर रहा है कि वे जंतु जो केवल पौधे को खाते हैं वह क्या कहलाते हैं, तो वे जंतु जो पौधे को केवल खाते हैं वह शाकाहारी जंतु कहलाते हैं। ये अभी जस्ट आप लोग को कराए हैं। तो ये आ, मैंने आज की क्लास 25 प्रश्नों को कराए हैं। इसके बाद जो है 25 के बाद आपको और प्रश्न जो है अगले लेक्चर में आप लोग को करा देंगे और उसके आगे का चैप्टर आपको पढ़ाएंगे। ठीक है, तो ये क्लास आपको कैसा लगा जरूर आप कमेंट करके बताइएगा और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप इसे दोस्तों के पास भी शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो इस तरह के आप लोग की चॉइस क्या है, आप लोग कौन सा सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं आप लोग जरूर बता दीजिएगा, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग को एमसीक्यू मतलब वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को करा देंगे, अच्छे से समझा देंगे बारीकी से। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।